अगर मैं आपसे कहूँ कि मेरी जेब में बारह रुपए हैं, अब सोचते हैं कि सिक्कों और नोटों के किस प्रकार के अलग अलग मेल से बारह रुपए तैयार होंगे। आइए देखते हैं। मेरे पास एक रुपए के बारह सिक्के हो सकते हैं या दो रुपए के छह सिक्के। अन्य मेल इस प्रकार हो सकते हैं। बारह रुपए, दो सिक्के पाँच रुपए के, एक सिक्का दो रुपए का, बराबर बारह रुपए। आप चार, एक, दो और पाँच रुपए के सिक्कों के विभिन्न प्रकार से किए जाने वाले मेल के बारे में सोच सकते हैं। सही, बहुत खूब। मेरे पास एक और प्रकार से इन सिक्कों का मेल किया गया है, इसे देखें। दस रुपए का एक नोट और दो रुपए का एक सिक्का, बराबर बारह रुपए। अगर मैं आपसे पूछूं कि इनमें से किसे अपनी जेब में ले जाना मेरे लिए आसान होगा, तो जाहिर है आप कहेंगे दस का एक नोट और दो रुपए का एक सिक्का, बराबर बारह रुपए। इसका मतलब है कि एक रुपए के दस सिक्कों को संभालने के बजाय उनके लिए दस रुपए का एक नोट का आदान प्रदान करना आसान है। इसी तरह एक रुपए के सौ सिक्कों को संभालने के बजाय सौ रुपए का एक नोट संभालना आसान है। पहले हमारे पास एक हज़ार रुपये के नोट प्रचलन में थे, लेकिन अब वे प्रचलित नहीं हैं। लेकिन स्थानीय मान या मूल्य को समझने के लिए मान लीजिए कि हमारे पास एक हज़ार रुपये के नोट है, तो एक हज़ार रुपये, एक रुपये के हज़ार सिक्कों के लिए मैं सौ रुपये के दसों का आदान प्रदान कर सकता हूँ। हम जानते हैं कि गणित में इकाई, सैकड़ा, हज़ार, दस हज़ार को स्थान के रूप में दिखा सकते हैं। इन स्थानीय मानों को अलग-अलग तरीके से दिखाएं। सौ रुपये, दस रुपये, एक रुपया। इसी तरह हम हजारवां स्थान भी दिखा सकते हैं। चलिए अब हम मीना की मदद करते हैं। वो अपने दो अलग-अलग गुल्लक में एकत्रित किए धन को जमा करने के लिए बैंक में न्यूनतम संख्या में नोट ले जाना चाहती हैं। तैयार हैं? ठीक है। पहली गुल्लक से उसने एक रुपए के पंद्रह सिक्के, दस रुपए के चौदह नोट, सौ रुपए के दो नोट निकाले। क्या आप देख सकते हैं कि उसने एक रुपए के सिक्कों को दस रुपयों के नोट और दस रुपए के नोटों को कैसे बदला? आइए देखते हैं कि वास्तव में इसका क्या अर्थ हो सकता है। ये तीन सौ पचपन रुपयों के बराबर है।
दूसरे गुल्लक से उसने एक रुपए के सत्ताईस सिक्के, दस रुपए के तेईस नोट, सौ रुपए के दो नोट निकाले। देखते हैं वो इन्हें कैसे गिनेगी। इस बार भी आसान बनाने के लिए मीना ने एक रुपए के सिक्के, दस रुपए के नोटों और दस रुपए के नोट सौ रुपए के नोटों से बदल दिए हैं। अब वो ये पता लगाने की कोशिश कर रही है कि उसके पास कुल कितना है। मीना ने कुछ इस तरह किया। मीना के पास अब कुल रुपए हैं पाँच अधिक सात बराबर बारह सिक्के एक रुपए के, पाँच अधिक पाँच बराबर दस रुपए के दस नोट, चार अधिक तीन बराबर सौ रुपए के सात नोट। एक रुपए के बारह सिक्कों के लिए उसने दस रुपए की एक नोट और एक रुपए के दो सिक्के अपने पास रखे। इकाई, दशक और कैरिड ओवर जिसे हासिल कहा जाता है। अब उसके पास एक और दस रुपए का नोट है, अर्थात पाँच अधिक पाँच अधिक एक बराबर ग्यारह दस रुपए के नोट है। इस एक को हासिल कहते हैं, जो दहाई के स्थान पर जाएगा। तो दस रुपए के इन ग्यारह नोटों में से प्रत्येक राशि ग्यारह गुना दस बराबर एक सौ दस है। उसने सौ रुपए के एक नोट को बदल दिया और दस रुपए के एक नोट को वैसे ही रखा। अब उसके पास सौ रुपए का एक और नोट है, अतः उसके पास सौ रुपए के चार अधिक तीन अधिक एक बराबर आठ नोट है। इस एक को सैकड़ा स्थान का हासिल कहा जाता है। देखते हैं अब उसके पास कुल कितने रुपए हैं। उसके पास रुपए हैं 812। अब आप कैरी ओवर अर्थात हासिल करना इसका अर्थ जान चुके हैं। अब जल्दी से देखते हैं कि हम चार अंकों वाली दो संख्याओं को कैसे जोड़ते हैं। इस बार हजारांशीय स्थान भी है, है ना? यहाँ ये ध्यान में रखना महत्वपूर्ण है कि उपरोक्त दो या तीन अंकों की संख्याओं को जोड़ते समय भी हमेशा दो एकल अंकों की संख्याएँ जोड़ें और यदि इनका जोड़ एक या उससे अधिक है तो हासिल रूप में एक को दहाई या दहाई में जोड़ना है और इसी प्रकार आगे भी करते जाना है। इसका मतलब है कि जो दो संख्याओं के अंकों की संख्या के बावजूद जोड़ की प्रक्रिया समान रहती है और वो इस जोड़ को ज़्यादा आसान बनाती है, है ना? ठीक, आइए एक उदाहरण लेते हैं। 2986 और 3597 जोड़े। 6 अधिक सात बराबर तेरह, अर्थात हम 10 का नोट और एक रुपए के तीन सिक्के लेंगे। अतः हम तीन इस अंक इकाई के स्थान पर लिखेंगे। दस रुपए के नोट को दहाई स्थान पर हासिल के रूप में दिखाएँगे। अब हमारे पास दस रुपए के आठ अधिक नौ अधिक एक बराबर अठारह नोट है।
हम एक सौ अस्सी रुपये को दस रुपये के दस नोटों के साथ सौ रुपये के एक नोट और दस रुपयों के आठ नोटों के साथ बदलते हैं। अब हम दहाई के स्थान पर आठ लिखते हैं और सौ रुपये का ये एक नोट सैकड़ा के स्थान पर हासिल के रूप में लिखा जाएगा। अतः अब हमारे पास सौ रुपये के नौ अधिक पाँच अधिक एक बराबर पंद्रह नोट है। सौ रुपये के पंद्रह नोट यानी पंद्रह गुना सौ बराबर पंद्रह सौ रुपये हैं। हम हज़ार रुपये के एक नोट के साथ पंद्रह सौ रुपये को बदल सकते हैं। अब ये वर्तमान भारतीय मुद्रा में मौजूद नहीं है, लेकिन समझने के लिए, सुविधा के लिए यह मान लेते हैं। और सौ रुपये के पाँच नोट हम सैकड़ा के स्थान पर पाँच लिखते हैं और ये एक नोट हज़ार रुपये हज़ारांश स्थान पर। अब हमारे पास हज़ार रुपये के दो अधिक तीन अधिक एक बराबर छः नोट है, जो इस प्रकार दिखाए गए हैं। हज़ार दो अधिक तीन अधिक छः, सैकड़ा नौ पाँच पाँच, दहाई आठ नौ आठ, इकाई छः सात तीन। इसका मतलब है कि हमारे पास हज़ार रुपयों के छः नोट बराबर छः गुना हज़ार बराबर छः हज़ार रुपये, सौ रुपयों के पाँच नोट बराबर पाँच गुना सौ बराबर पाँच सौ रुपये, दस रुपयों के आठ नोट बराबर आठ गुना दस बराबर अस्सी रुपये, एक रुपयों के तीन सिक्के बराबर तीन गुना एक बराबर तीन रुपये। तो कुल मिलाकर हमारे पास छः हज़ार अधिक पाँच सौ अधिक अस्सी अधिक तीन बराबर छः हज़ार पाँच सौ तिरासी रुपये हैं। हम उसी प्रक्रिया का उपयोग करते हुए हम पांच अंकों की दो संख्याओं का जोड़ भी निकाल सकते हैं। इस बार पांच अंकों की संख्या के कारण दस हजारावां स्थान भी होगा, जो दस हजार बराबर एक हजार के दस नोट के रूप में जुड़ जाएगा। आइए योग करने का प्रयास करें। जैसे जैसे हम इकाई के स्थान के अंकों को जोड़ते हैं तो यह दिखाई पड़ता है कि सैकड़ा के स्थान पर अंकों को जोड़ने के बाद हमें हजारवें स्थान के लिए कोई भी हासिल नहीं मिलता है, लेकिन हासिल के साथ दस हजारवें स्थान पर अंकों को जोड़ने के बाद हमें दस हजार प्रत्येक के ग्यारह नोट मिले। ग्यारह गुना दस गुना हजार बराबर एक लाख दस हजार, जिसका अर्थ ये है कि हमें इस संख्या को दर्शाने के लिए लाख यह स्थान जोड़ने की आवश्यकता है, जैसा कि यहाँ दिखाया गया है। आइए दो जिलों की जनसंख्या जोड़ने का प्रयास करें। मान लीजिए एक जिले की जनसंख्या चार लाख सतासी हजार आठ सौ उनसठ है, अधिक दूसरे जिले की जनसंख्या तीन लाख चौंसठ हजार छः सौ बत्तीस है।
एकल अंकों को जोड़ने की कुछ आसान तरकीबें हैं, चलिए देखते हैं। आपको अंकों के सभी युग्मों के बारे में पता होना चाहिए जो 10 तक जोड़ते हैं, यानी एक अधिक नौ बराबर दस, दो अधिक आठ बराबर दस, तीन अधिक सात बराबर दस, चार अधिक छः बराबर दस, पाँच अधिक पाँच बराबर दस। छः अधिक पाँच जैसे दो अंकों को जोड़ने पर हम इसे छः अधिक चार अधिक एक बराबर ग्यारह या छः अधिक छः घटा एक बराबर ग्यारह ऐसे बना सकते हैं। आठ अधिक छः जैसे दो अंकों को जोड़ने पर हम इसे आठ अधिक दो अधिक चार बराबर चौदह ऐसे बना सकते हैं। हमने क्या सीखा? पाँच, छः, सात या अधिक अंकों की संख्याओं को जोड़ते समय निम्नलिखित प्रक्रिया दोहराई जाती है। यदि दो एकल अंकों की संख्या का योग 10 से कम है तो हमें उत्तर मिल जाता है। यदि योग 10 से बड़ा है तो फिर हम एक को अगले स्थान पर ले जाते हैं, जिसे हम हासिल कहते हैं। जब हम कितने भी अंकों की दो संख्याओं को जोड़ते हैं तो योग हमेशा मूल संख्या से बड़ा होता है। संख्याएं छोटी हो या बड़ी, जोड़ना आसान है। यह दो एकल अंकों की संख्याओं के जोड़ की पुनरावृत्ति है। स्वाध्याय। अब उपरोक्त उदाहरण के संकेत का उपयोग करके क्या ये पता लगा सकते हैं कि नीचे दिए गए रिक्त स्थानों में कौन सी संख्या हो सकती है? कोशिश करें।